कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बेवत मौत को भी बुदल रहे हैं इतना खुन देखके लगता है इसे बड़ी बेहर है मी समारा है क्या शुरू होगी नहीं वोर क्या खिचड़ी पका रहे हैं डारेक्टर प्रशान निल पावफुल पीपल में पावफुल प्लेसेस ये बिलकुल सही है और इसका पोफिक एक्जाम्पल है सुपरस्टार रॉकी भाई यानी की यश किसी भी थेटर में और्डियन्स की जुबा पर सोशल मीडिया पर एक ही पावफुल आदमी का नाम चल रहा है सिर्फ फिल्म में रिकॉर्ड नहीं बनाती पावफुल लोग भी हिस्टरी बनाते हैं सुपरस्टार यश ने सबको दिखा दिया कि अब इसके आगे भी सिर्फ उनका ही राज चलेगा क्योंकि अब केजी फ्री के अनाउंस्मेंट की गई है ये तो होने ही वाला था क्योंकि चाप्टर टू हजार करोड कलब में एंट्री ले चुकी है चाप्टर थ्री में भी एक नई राइवल स्टोरी देखने को मिलेगी वैसे यश की इस ग्रान फिल्म ने सब के पसीने छुड़ा दिये इनके आगे तो अब प्रभास भी फीके लगने लगे है सब कहते थे कि बाहु वाली का रिकॉर्ड तोड़ना मुश्किल है पर ये काम तो रॉकी भाई ने करके दिखाया कहते हैं ना हर किसी का बाप होता है फिल्म में रॉकी भाई के जितने दुश्मन जले होंगे उतने ही असल जिंदगी में उनके कॉम्पेटीटर्स भी इसलिए तो केजी फ्री का एलान करके बची-खुची कसर भी उन्होंने पूरी कर दी लोग तारीफे कितनी भी करते हो पर इस रेस को तो हर किसी को जीतना है और इसमें प्रभास पीछे रहेंगे ये खबी सोचा नहीं था यश्ने दो फिल्में से ही इतनी बड़ी बाजी मारी है कि अब उन तक पहुँचना प्रभास के लिए थोड़ा मुश्किल लग रहा है प्रभास की पिछली फिल्म रादे शैम कुछ कमाल नहीं कर पाई अब उनके फैंस भी नराज हो चुके हैं तो दूसरी और यश्न के बैनर लगा कर पूजा कराई जा रही है इन सब के बीच में फैंस प्रभास पर प्रेशर तो आएगा ही न और अब तो उनका मुकाबला KGF 3 से हो सकता है लगता है ये वार तो चलता ही रहेगा क्योंकि प्रभास और यश्न दोनों अलग-अलग इंडस्री के सूपरस्टाज है पर प्रभास ने भी KGF डारेक्टर प्रशांद नील के साथ सालार फिल्म में काम किया है जो एक रवेंच स्टूरी ही है इसलिए यश्न के सक्सेस को बीट करना और सालार को सक्सेस्फुल बनाना ये तो बड़े चालेंजेस होंगे प्रभास के सामने इसमें खबरे ये बता रही है कि डाइनमिक डारेक्टर प्रशांद अपने इसी दो फिल्म के बीच का कॉम्पेटिशन हटाने का प्लान बना रहे है क्योंकि KGF 3 के स्टूरी को शायद सालार से इंटरकनेक्ट किया जाएगा इससे उनका ही डबल फायदा होगा पर डारेक्टर का फायदा हो या ना हो प्रभास और यश की बीच का मुकाबला देखने में ओडियन्स को मज़ा तो आएगा ही और वैसे भी सब काफी एक्साइटर है ये देखने के लिए कि KGF 3 में यश कितना वायलेंस दिखाते हैं आपके हिसाब से यश को बीच करना पॉसिबल है पताए कमेंट बॉक्स में लिखकर इस वीडियो को शेर और लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले झाल